Hello friends, welcome back to our channel Posh Coaching Classes. Myself Sureha Posh. आज मैं दोबारा आप लोगों के सामने आई हूँ अपना नया सब्जेक्ट लेकर, जो मैंने शुरुआत करी थी क्लास इलेवेंथ की आर्ट स्ट्रीम की। आज मैं आप लोगों के सामने सेम सब्जेक्ट लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ आर्ट स्ट्रीम का। सब्जेक्ट का नाम है Education. आज मैं उनका फर्स्ट चैप्टर जो है वो आपको मैं थोड़ा बहुत जो है वो इंट्रोडक्शन करवाऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियोस बिगिनिंग से लेकर एंडिंग तक प्लीज़ ज़रूर देखें ताकि आप हम जो भी समझा रहे हैं आपको समझ आ सके। तो चलिए करते हैं शुरू। देखिए, आज मैं जो आपको पढ़ाने जा रही हूँ वो क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर वन है, विच इज़ Curriculum. आपने आपको लाइफ में भी पता होगा, जब आप कोई चीज़ करते हैं, आप किसी भी फील्ड में जाते हैं, कोई वर्क करते हैं, कोई स्ट्रीम चूज़ करते हैं, जैसे टेंथ के बाद में आपको कोई सब्जेक्ट चूज़ करने होते हैं, तो कहीं ना कहीं आप पहले आ, सोच के रखते हैं कि आपका गोल क्या है, आपका मकसद क्या है, उस मकसद को अचीव करने के लिए आपको किस रास्ते पर चलना पड़ेगा, किस तरह के सब्जेक्ट्स चूज़ करने पड़ेंगे, ताकि कल को आप क्या करो उसी सब्जेक्ट्स में आगे चल के पढ़ाई कर सको, या फिर आप कोई भी जॉब या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स जो होते हैं आपके, उनकी तैयारी कर सको, ताकि आपकी अच्छी सी जॉब लग सके या फिर आप अपना करियर जो है उसी फील्ड में बना सके। तो हमारा जो Curriculum है वो यही बताता है। आप देखेंगे जब भी आप कोई चीज़ करते हैं आपके पास कुछ चीज़ें होती हैं, कोई ट्रैक होता है जिसको आपने पकड़ना होता है और उसी ट्रैक पे चल के आप अपने मंजिल तक जो है वो पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पे Curriculum के बारे में सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊंगी कि Curriculum आखिर होता क्या है। जैसे मैंने आपको education class इलेवेंथ में बताया था कि कहीं ना कहीं इटाइमोलॉजिकल मीनिंग होते हैं, डेरिवेशंस जो है वो हर वर्ड की ली जाती है। तो यहाँ पे भी जो Curriculum वर्ड है वो लैटिन वर्ड से लिया गया है क्यूरेरी से, जिसका मतलब होता है भागो। भागो मतलब कोई भी आपने अगर चीज करनी है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। ये एक ऐसा कोर्स होता है जो कोई भी इंसान जो है, कोई भी इंसान उसको अचीव करने के लिए क्या करता है, कुछ पर्टिकुलर सेट ऑफ रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करता है ताकि जो उसने मकसद अपने लिए सोच रखा है उस, उस मकसद तक वो पहुंच सके। तो Curriculum एक ऐसा रास्ता है, एक ऐसा जरिया है जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, अपने जो भी डिसाइड किया होगा लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, आगे करने के लिए, उस रास्ते को पकड़ के आप क्या करेंगे, अपने मकसद तक पहुंच सकेंगे। जैसे आप, मैं बात करूंगी किसी भी तरह के सब्जेक्ट की, क्लास एट्थ की मैं बात करूं, नाइन्थ की बात करूं, टेंथ की बात करूं, जब भी आपके बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, आपको बोर्ड एग्जाम्स में एक पर्टिकुलर चीज़ें बताई जाती हैं कि आपको बोर्ड एग्जाम्स में अगर मार्क्स लेने हैं, आपको इन सारे जो भी आपको टॉपिक्स दिए जाएंगे, इन सारे टॉपिक्स को आपने अच्छी तरह से पढ़ना है ताकि आप अच्छी परसेंटेज लेके अपनी आगे वाली क्लास में जा सकें। तो Curriculum का यही काम रहता है, वो एक आपको एक ऐसा कोर्स प्रोवाइड करता है जिस कोर्स को आप पढ़ सकते हैं। उस कोर्स को पढ़ने के बाद में आपने जो भी अपना गोल सेट किया हुआ है, जो भी अपना मकसद बता रखा है, उस मकसद को अचीव करने में मदद आपकी Curriculum ही करता है।
तो मैंने आगे आपको बताया कि जो Curriculum होता है वो एक इसेंशियल पार्ट माना जाता है। मतलब अगर आप, आप पढ़ाई करना चाहते हैं, आप पढ़ना चाहते हैं, टीचिंग लर्निंग की अगर बात की जाती है तो जो Curriculum है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिना Curriculum के आपकी टीचिंग एंड लर्निंग जो है वो कभी भी कंप्लीट नहीं हो सकती, वो एक किस्म की आपकी यूजलेस होगी, मीनिंगलेस होगी। जैसे ज़िंदगी में अगर आपका कोई मकसद ना हो, आप अगर ज़िंदगी में बिना मकसद के घूम रहे हैं, बिना मकसद के कोई चीज़ें करना चाह रहे हैं, तो आप कभी भी उस गोल को अचीव नहीं कर सकते। आप किसी चीज़ कभी भी अपने आप को आगे नहीं बढ़ने के लिए प्रेरित कर सकते। अगर आपने लाइफ में कोई गोल सेट किया होता है, आपको पता होता है इस गोल तक मुझे कैसे पहुंचना है, कौन-कौन से रास्ते तय करने हैं ताकि उस मकसद तक मैं पहुंच सकूं और जो मैं पाना चाहता हूं, जो मैं अचीव करना चाहता हूं वो मैं अचीव कर सकूं। तो Curriculum ये बताता है कि अगर आपकी पढ़ाई में, आपकी Education में Curriculum नहीं होता है तो आपकी जो Education लर्निंग प्रोसेस है वो बिल्कुल ही मीनिंगलेस होती है, बिल्कुल ही यूजलेस होती है। तो कहीं ना कहीं आपकी जो होल स्टडी, अगर हम बात करते हैं आपकी पूरी की पूरी जो पढ़ाई होती है या फिर आपके जितने भी लाइफ के एक्सपीरियंसेस होते हैं वो सारे के सारे डिपेंड करते हैं आपके Curriculum में। किस तरह का Curriculum आपने सेट करके रखा हुआ है, क्या आपका एक कोर्स है, पर्टिकुलर कोर्स क्या है जिसको आप पढ़ेंगे, जिसको पढ़ने के बाद आप लाइफ को आगे बढ़ा पाएंगे। कोई भी चीज़ अगर आप पाना चाहते हैं वो चीज़ आप जो है वो अपने मकसद तक पहुँच के उस चीज़ को पा सकते हैं। इसके बाद मैंने ये बताया है कि जो आपका Curriculum होता है उसका हमारी Education प्रोसेस में बड़ा ही इफेक्टिव रोल रहता है। जैसे मैं अगर नॉर्मल एग्जांपल देने की आपको कोशिश करूं जिससे आपको समझ में आ सके, जैसे आप ट्वेल्थ क्लास में हैं, अभी ट्वेल्थ क्लास में आपको पढ़ना है, आपका सब्जेक्ट है Education. अब Education में अगर आपको मैं ऐसे ही बोल दिया जाए बोर्ड के तरफ से कि आपको Education पढ़ना है, तो Education में क्या-क्या पढ़ना है वो नहीं बताया जाए, आप उस चीज़ को अचीव नहीं कर पाएंगे, आप ट्वेल्थ में अच्छी परसेंटेज नहीं ला पाएंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो इस ट्वेल्थ क्लास, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को क्लियर भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके पास कोई चीज़ नहीं है, आपके पास कुछ कोर्स नहीं है जिस कोर्स को पढ़ के आप क्या कर सको, अपने मकसद तक पहुंच सको। मकसद है आपका ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स लेना, ट्वेल्थ को पास करना। अगर आपके पास कोई मकसद है, मकसद है लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा कोर्स नहीं है, कोई ऐसा जरिया नहीं है जिस तक आप अपनी मंजिल तक पहुंच सके, तो उस मंजिल का, उस गोल का कोई भी फायदा नहीं होता। जैसे मैं एक और एग्जाम्पल देके समझाने की कोशिश करूंगी आपको, अपने जहां आप रहते हैं वहां से कहीं और जाना है आपको, लेकिन आपको डेस्टिनेशन पता है, लेकिन अगर आपको रास्तों का पता नहीं है आप उस डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच सकते। आप महज एक डेस्टिनेशन की बात करेंगे कि हाँ हम यहाँ के हैं तो हमें इस एरिया तक पहुंचना है या फिर वहां पहुंचना है, लेकिन रास्ते का पता नहीं है। तो डेस्टिनेशन का पता होना, रास्ते का पता ना होना, वो आपको कभी डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंचा सकता। लेकिन अगर आपको रास्ते का पता होगा, आपको पता होगा कहाँ से होते हुए आपने अपने मकसद तक पहुंचना है, कहाँ है आपकी डेस्टिनेशन, वहां तक पहुंचने के लिए अगर आपको रास्ता पूरी तरीके से पता है, वहां पे आप बहुत ही आराम आराम तरीके से पहुंच सकते हैं। तो Curriculum का भी यही काम रहता है, वो आपको क्या कर देता है, एक ऐसा कोर्स प्रोवाइड करता है जिसकी मदद से आप क्या करते हैं, अपने लाइफ के जो भी आइडियल्स आपने सेट कर रखे हैं, जो भी गोल्स हैं आपके, उन गोल्स को जो है आप पूरा कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं। आगे मैंने लिखा है आपको कि it is just like a mirror which reflects the entire teaching learning process, procedure and functioning. Mirror क्या करता है? रिफ्लेक्ट करता है। आप अपने आप को देखते हैं, आपको अपना आप दिखता है। Curriculum का काम क्या रहता है? आप देखते हैं Curriculum एक ऐसी चीज है, एक मिरर की तरह है, जैसे आपका जो सिलेबस होता है, सिलेबस आपको बताया जाता है कि पर्टिकुलर जो जितने भी सारे सब्जेक्ट्स हैं, जितनी भी सारी चीजें हैं, जितने भी सारे टॉपिक्स हैं, वो टॉपिक्स अगर आप क्लियर करते हैं तभी जाके आप आगे बढ़ पाएंगे। जब आप एक बार टॉपिक क्लियर कर लेते हैं, आपको समझ में आ जाता है कौन सी चीज़ें छूट गई हैं, कौन कौन सी चीज़ें अभी भी आपको प्रिपेयर करनी है। तो Curriculum वही काम करता है, वो आपको ये दिखा देता है कि किस तरीके से आप एक रास्ते से दूसरे रास्ते पे जाएंगे, किस तरीके से आप अपनी जो मंजिल है उसको उस, उस तक पहुंचेंगे, जो डेस्टिनेशन है वहां तक पहुंचेंगे, कैसे आप अपनी जो, जो भी आपने गोल सेट कर रखा है वहां तक आप किस तरीके से पहुंचेंगे। ये सारा का सारा काम आपका Curriculum का रहता है। अगर आप Education पढ़ते हैं लेकिन आपको कोई मकसद पता नहीं, उस Education जो है उसको यूजलेस माना जाएगा, मीनिंगलेस माना जाएगा, क्योंकि उसका आपको कोई मकसद ही नहीं है जिंदगी में। आप पढ़ क्यों रहे हैं, आप क्यों कोई चीज़ चूज करना चाह रहे हैं। जैसे कुछ बच्चों की बहुत ही फनी से रिस्पॉन्सेस होते हैं, अगर उनसे कोई भी पूछा जाए आपने साइंस स्ट्रीम क्यों चूज करा पेरेंट्स के कहने पे, अच्छा आपने आर्ट्स क्यों चूज करा, पता नहीं मुझे पढ़ना था इसलिए मैंने आर्ट्स चूज कर लिया। आपको क्या करना पड़ता है कि जब भी आप कोई गोल बनाते हैं, आप मकसद बनाएंगे तब जाके आप वो रास्ता चूज करेंगे उस मकसद तक पहुंचने के लिए। अगर बिना मकसद के आप कोई चीज़ें करते हैं, आप किसी भी रा-, आपको रास्ते जो है वो भटका देंगे। आप बहुत सारे रास्ते जो हैं अपने लिए खोल देते हैं, जिसकी वजह से आप जो आपका मेन मुद्दा होता है, मेन मकसद होता है, वहां तक आप नहीं पहुंच सकते। तो Curriculum आपको ये चीज क्लियर कर देता है। अगर आपने twelfth class, twelfth standard पास करनी है, आप किस तरीके से पास करेंगे, आपका Curriculum दिया गया होगा, आपको बताया गया होगा, आपको कोर्सेज दिए गए होंगे कि आपने ये कोर्स को स्टडी करना है ताकि ये कोर्स को आप अच्छे से स्टडी करें और अपनी ट्वेल्थ क्लास जो है वो पास करेंगे और अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे। उसके बाद मैंने आपको बताया है कि जे, जितना भी Curriculum का टॉपिक रहता है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि यहाँ पे जो क्लास ट्वेल्थ है यहाँ के जितने भी क्वेश्चन आते हैं आपको बहुत ही ज़्यादा वेटेज जो है इस Curriculum चैप्टर की होती है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस पर फोकस करना है। मैं आने वाली वीडियो पे पूरा का पूरा चैप्टर आपको समझाने की कोशिश करूंगी, लेकिन टॉपिक बाय टॉपिक। अब उसके बाद में मैंने कुछ डेफिनेशंस लिखी हैं, जैसे मैंने आपको Education टॉपिक पढ़ाया था क्लास इलेवेंथ का chapter 1, मैंने आपको समझाने की कोशिश करी थी। मैंने आपको कहा था कि बहुत सारे लोगों का अलग-अलग तरीके से लोगों की स्पेकुलेशंस होती हैं, अलग-अलग आइडियाज़ होते हैं, कुछ लोग उस आइडियाज़ को एक्सेप्ट करते हैं, कुछ क्रिटिसाइज कर देते हैं, कुछ अपने तरीके से समझाने की कोशिश करते हैं ताकि आप तक पर्टिकुलर जो चीज़ पहुंचानी जाई जानी चाहिए वो आप तक पहुंच सके। तो यहाँ पे भी Curriculum की बहुत सारी डेफिनेशंस जो है वो दी गई हैं, जिनमें से मैंने दो बहुत सारे इंपॉर्टेंस जो हमारी Education में बहुत ही इंपॉर्टेंट जिनका रोल रहा है, जिन्होंने बहुत सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करी है, मैंने उन दो शख्स की डेफिनेशन जहाँ पे दी है और मैं उसी डेफिनेशन से आपको समझाने की कोशिश करूंगी कि उनका क्या कहना है इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में।
तो मैंने यहाँ पे लिखा है कनिंघम। कनिंघम जी ने कहा है कि curriculum is a tool in the hands of the artist which is a teacher in order to mold his material, जो है the pupil, in according to his ideals, जो है उनका मकसद, इन हिज स्टूडियो, जो है स्कूल, इंस्टीट्यूशन, कुछ भी हो सकता है। कनिंघम जी का मानना है कि Curriculum एक ऐसा हथियार है, एक ऐसा हथियार है जो एक आर्टिस्ट को दिया जाता है। जैसे, अ, किसी भी तरह के आर्टिस्ट के पास में कोई, अ, ऐसा वेपन होता है जिसको वो यूज़ करता है ताकि वो अपने जितने भी, अ, मटेरियल है, जिस तरह का मटेरियल है, जिसको जिस शेप में डालना है उस शेप में डाल सके, जो भी उनका मकसद है उनको, अ, पहुंचाने तक उनकी मदद कर सके, लेकिन अपने ही स्टूडियो के अंदर। अगर मैं बात करूंगी ब्लैक स्मिथ की, तो वो अपने ही जहाँ पे उनका काम होता है वहीं पे वो काम करेंगे। अ, जितने भी, अ, जो भी जिनका जितने भी आर्टिस्ट होते हैं, जिनका जिस तरीके का काम होता है वो उसी तरीके का काम जो है अपने ही स्टूडियो में करते हैं और अपने ही, अ, मटेरियल को बनाने की कोशिश करते हैं। कोई कहीं जाके किसी को, अ, सिखाने की कोशिश नहीं करता है। उसी तरीके से जो Curriculum है, Curriculum टूल दे दिया जाता है एक टीचर के हाथ में। टीचर क्या कर सकता है, बच्चे को उस टूल के जरिए क्या करेगा, समझाने की कोशिश करेगा, उसको उस रंग में ढालने की कोशिश करेगा ताकि वो अपने ही इंस्टीट्यूशन में ये सारी चीजें कर सके। जैसे स्कूल हो सकता है, कॉलेजेस हो सकते हैं, यूनिवर्सिटी हो सकती है, ट्यूशन सेंटर्स हो सकते हैं, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं। वहां पे क्या किया जाता है, पर्टिकुलर बच्चे को सिखाया जाता है कि बच्चे को पहले बच्चे की कैपेबिलिटी देखी जाती है, कितनी कैपेसिटी है, किस तरीके का जो Curriculum है, कितने, अ, कितना तैयार वो कर सकता है, किस तरीके से वो पढ़ सकता है। तो ये महज एक काम रहता है एक, अ, आर्टिस्ट का, जो क्या करता है अपने ही स्टूडियो के अंदर, जिसको टीचर कहा गया है, टीचर के हाथ में Curriculum एक टूल दे दिया जाता है। टीचर को पता होता है कि अगर मुझे, अ, सेवन एट मंथ्स का टाइम है, मुझे क्या करना है, इन सेवन एट मंथ्स में ये जो कोर्स है वो पूरा करवाने की कोशिश करनी है ताकि मेरे जो बच्चे हैं इस, अ, सब्जेक्ट में अच्छे, अ, परसेंटेज जो है वो लेकर आ सके। तो अगर एक, अ, टीचर के हाथ में ये टूल नहीं होगा, टीचर को समझ नहीं आएगा उसको किस तरीके से अपने, अ, जो, अ, मटीरियल है उसको किस तरीके से मोल्ड करना है, किस हिसाब से उसको कोई सामान बनाना है और टीचर को किस तरीके से एक स्टूडेंट की प्रेपरेशन करवानी है ताकि वो अच्छे, अ, अ, जो है मार्क्स लेकर आ सके और अपने सब्जेक्ट में अच्छे नंबरों से पास हो सके और अगली क्लास में जो है वो अपने आप को, अ, कर सके, अ, एनरोल कर सके। तो अगर ये हमारे पास Curriculum नहीं होगा तो हम कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। Curriculum जो है एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा कोर्स है जो हमें ये बताता है किस तरीके से हमने इस कोर्स को पूरा करना है ताकि जो भी हम, अ, चीज़ अचीव करना चाहते हैं, जो हमने मकसद बना रखा है लाइफ का, उस मकसद तक हम पहुंच सके। उसके बाद हमें रॉस जी ने बोला है कि, अ, जो Curriculum है उनके बारे में उनकी जो, अ, कहना है वो थोड़ा डिफरेंट है। वो कहते हैं the aim of education is the development of valuable personality and spiritual individuality. कहता है कि, अ, Curriculum का फ़ायदा इसीलिए है क्योंकि हमें पता है कि Education का मकसद क्या होता है, Education आखिर क्या चाहती है। वो चाहती है कि एक अगर बच्चा जो है, अगर वो पढ़ना चाहता है, सबसे पहले तो वो अपनी पर्सनालिटी को डेवलप कर सके। आपकी पर्सनालिटी को डेवलप करने का मतलब हो गया जितने भी एस्पेक्ट्स हैं आपकी पर्सनालिटी के ओवरऑल हारमोनियसली अगर मैं बात करती हूँ, जिसमें physical, mental, moral, intellectual, spiritual, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, वो आप अच्छे तरीके से विकसित कर सकें। आपको समझ में आना चाहिए कि अगर आप पढ़े लिखे हैं, आपका जितना भी डेवलपमेंट के एस्पेक्ट्स हैं वो अच्छे तरीके से डेवलप जो है वो होने चाहिए। उनके साथ में उन्होंने बोला है स्पिरिचुअल इंडिविजुअलिटी होनी चाहिए। आप अगर पढ़ाई करते हैं, आप जैसे ही कोई बच्चा पढ़ाई करता है, कोई कोर्स करता है, किसी एक अच्छे मुकाम पर आता है, तो कहीं ना कहीं उस मुकाम का जो जितना भी श्रेय है वो उसी बच्चे को दिया जाता है। तो Education का फ़ायदा तब है जब आप अपनी डेवलपमेंट, जो सारे के सारे आपके एस्पेक्ट्स हैं डेवलपमेंट के, उनको अच्छी तरीके से डेवलप कर सके और अपनी इंडिविजुअलिटी को लेकर बाहर आ सके, तभी आपकी Education का फ़ायदा है। और ये चीज़ें आप कैसे पूरी कर सकते हैं, जब आपके पास पर्टिकुलर एक Curriculum जो है वो दिया गया होगा। अगर आपके पास Curriculum नहीं होगा, आप किसी भी सब्जेक्ट में आगे नहीं बढ़ सकते हैं, आपको समझ में नहीं आएगा किस तरह का मटेरियल आपको पढ़ना है, क्या-क्या चीज़ें आपको इसमें कवर करनी है, ताकि आप इन चीज़ों को कवर कर सको और जो अपनी ये क्लासेस को पूरी कर सको और नेक्स्ट क्लास में एनरोल हो सको, या फिर जो भी आपको ट्वेल्थ के बाद की प्लानिंग होती है वैसी ही आप चीज़ें कर सको। तो दोबारा से थोड़ा सा रिकैप करवा देती हूँ। मैंने आपको समझाया कि Curriculum क्या है। Curriculum एक ऐसा कोर्स है जो दिया जाता है आपके हाथों में ताकि आपका जो मकसद है वहां तक आप पहुंच सके। किसी भी तरीके से आपको एक जो कोर्स है वो दे दिया जाता है, आपको अब वहां तक पहुंचना होता है, किस तरीके से आप पहुंचेंगे। तो सबसे बड़ा रोल जो है आपको मकसद तक पहुंचाने का वो करता है टीचर, और टीचर का काम रहता है कि वो आपको बताएगा किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है, किस तरीके से आपको चीज़ें जो है वो प्रिपेयर करनी है। जितना भी समय रहता है आपके पास उस समय को आपने किस तरीके से यूज़ करना है ताकि आप आगे बढ़ सकें। तो Curriculum 12th क्लास का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। Education बहुत ही इंटरेस्टिंग होती है। ये आपको डे टू डे लाइफ की जो भी चीज़ें होती हैं, एक्सपीरियंसेस होते हैं, उनको सीखने में मदद करता है, जो कि बहुत अच्छी बात होती है। बाकी सब्जेक्ट्स भी बहुत दिलचस्प होते हैं, लेकिन Education का रोल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि ये आपको नॉर्मल लाइफ के बारे में बताता है। आपको चीज़ें समझ में आती हैं कि आपकी डे टू डे लाइफ में किस तरीके से चीज़ें होती हैं और किस तरीके से चेंजेस जो है वो देखने को मिलते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा। आने वाली वीडियो में मैं आपको इसके काइंड्स और कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताऊंगी। तो सबसे पहले आप ये शुरू से अंत तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। और जो शुरू से अंत तक इस वीडियो के साथ जुड़े हुए थे उनके लिए, उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगी, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब करें। Thank you so much, have a very nice.